शिल्पा शेट्टी की मां सुनंदा शेट्टी को धोखाधड़ी केस में बड़ी राहत मिल गई है। मुंबई के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने धोखाधड़ी और criminal breach of trust case में एक्ट्रेस की मां को जमानत दे दी है। उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट भी जारी हुआ था। कोर्ट ने उसे भी खारिज कर दिया है। कोर्ट में सुनवाई के दौरान मंगलवार को सुनंदा शेट्टी मौजूद थी, जबकि उससे पहले वो कोर्ट में मौजूद नहीं थी और तभी यह गैर जमानती वारंट जारी हुआ था। क्या था मामला? यह मामला 21 लाख रुपए के लेन देन का है। एक ऑटोमोबाइल एजेंसी के मालिक और पार्षद फिरोज आमरा ने आरोप लगाया था कि सुनंदा शेट्टी ने 2015 में उनके पापा सुरेंद्र से 21 लाख रुपए लिए थे। 2016 में उनके पापा की मौत हो गई। मौत होने के बाद शेट्टी परिवार ने लोन चुकाने से मना कर दिया था। इस आरोप के बाद शिल्पा शेट्टी और उनकी बहन shamita shetty पर भी 11 मार्च 2022 को यह केस चलाने की अपील की गई, लेकिन सेशन कोर्ट ने सिर्फ सुनंदा शेट्टी पर केस चलाने की अनुमति दी थी। शिल्पा शेट्टी को कई दिक्कतें झेलनी पड़ रही हैं। मां सुनंदा ही नहीं बल्कि उनके पति राज कुंद्रा का मामला भी मीडिया में खूब उछला था। पोर्नोग्राफी केस में राज कुंद्रा को जेल जाना पड़ा था। हालांकि शिल्पा शेट्टी ने इन सारी सिचुएशन से अच्छी तरह डील की थी। वो फिलहाल अपनी अगली फिल्म की तैयारी में जुड़ चुकी हैं। वो अब निकम्मा नाम की फिल्म में नजर आएंगी। फिल्म 17 जून 2022 को रिलीज होगी। फिल्म में उनके अलावा अभिमन्यु दसानी और शर्लिन सेतिया नजर आएंगी।